हेलो ऑल ऑफ यू, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले जो न्यू Syllabus है उसमें जो सीए इंटरमीडिएट के अकाउंट्स के पेपर में क्या-क्या चेंजेस हैं। हम सब जानते हैं कि पहले अकाउंट्स के दो पेपर CA इंटरमीडिएट में होते थे, ग्रुप वन और ग्रुप टू में, अकाउंटिंग और एडवांस अकाउंटिंग के नाम से। अब उन दोनों पेपरों को मिला के उन्होंने एक ही पेपर कर दिया, उस पेपर का नाम रख दिया गया एडवांस अकाउंटिंग। अब इंस्टीट्यूट ने यहाँ पे स्किल असेसमेंट बताया कि एग्जामिनेशन में जब आप पेपर देने जाएंगे आपको किस तरीके के आप एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस जो रहेंगे, कितना स्किल आपका होना चाहिए, किस तरीके से असेस आपको करेंगे। तो यहाँ पे आपका ग्रुप वन का पेपर नंबर वन है, उसे हम कहते हैं एडवांस अकाउंटिंग। तो उन्होंने बताया कि यहाँ पे बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि एनालिसिस एंड एप्लीकेशन वाला पार्ट अगर हम देखें तो इंस्टीट्यूट 85 से 95% आपको एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे। ये बहुत अच्छी बात है। और जो नॉलेज बेस है वो तो फिर फाइव टू फिफ्टीन परसेंट है, लेकिन जो एप्लीकेशन करना हमको आना चाहिए, एनालाइज करना आना चाहिए और एप्लीकेशन चीजों का करना आना चाहिए, उसके ऊपर 85 टू 95% इंस्टीट्यूट कहती है कि आपका पेपर रहने वाला है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात है, लेकिन पेपर का लेवल अब बढ़ गया है। मैं आपको एक एक करके चीजें एक्सप्लेन करता हूँ। अब न्यू Syllabus के बारे में मैं बात करता हूँ, लेकिन पहले मैं ये आपको शॉर्ट में बता दूं कि ओल्ड Syllabus से जो चीजें थी वो हट गई। तो कई लोगों को ऐसा लग रहा है वाह दो से एक पेपर हो गया तो Syllabus तो कम हुआ है, क्योंकि ऑब्वियसली दो पेपर का एक पेपर हो गया। लेकिन कुछ चैप्टर सीए इंस्टीट्यूट ने सीए इंटरमीडिएट के से उठा के सीए फाउंडेशन लेवल पे चले गए। अब वो बच्चे जिन्होंने अभी जून 23 में एग्जामिनेशन दिए सीए फाउंडेशन की और वो क्लियर करके अब सीए इंटरमीडिएट में जाएंगे, उनको न्यू Syllabus ही पढ़ना है। लेकिन जो चैप्टर्स आपके सीए इंटरमीडिएट से उठा के जो फाउंडेशन में चले गए वो आपको नहीं पढ़ना रहेगा। क्यों? क्योंकि अब आप न्यू Syllabus में यहाँ पे आ जाओगे सीए इंटर में, और फाउंडेशन तो ऑलरेडी आप पास कर चुके हो। तो आपके जो पुराना जो दो पेपर हुआ करते थे अकाउंटिंग एंड एडवांस अकाउंटिंग, तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो मैंने रेड इंक से यहाँ पे क्रॉस करके यहाँ पे जो रखा हो, यहाँ पे जो कैंसिल करके, तो ये आपके Syllabus से हट गए। ये जो Syllabus से आपके ये हट चुके सीए इंटरमीडिएट के, ये पहले थे, ठीक है, जिसको मैंने कट करके रखा, वो पहले आपके Syllabus में, ओल्ड Syllabus में सीए इंटर के थे, वो सीए इंटरमीडिएट के न्यू Syllabus से हट गए चैप्टर्स। उसी ये ग्रुप वन का था, अब ग्रुप टू, अब आपका एक ही पेपर हो गया एडवांस अकाउंटिंग पेपर वन। लेकिन जो आपका पहले ग्रुप टू हुआ करता था, ये जो मैं जिस पे भी क्रॉस कर, ये चैप्टर्स आपके हट चुके, हट चुके न्यू Syllabus में नहीं। अब आप खुश होंगे अरे वाह वाह ये चैप्टर्स तो कम हो गए यहाँ पे, लेकिन कुछ और अभी डिस्कशन बचे। लेकिन इसी Syllabus में से जो पुराना Syllabus है, जो मैंने यहाँ पे अभी रेडिंग से आपको दिख रहा है, वो चैप्टर्स हट गए, वो आपको नहीं पढ़ना रहेगा। लेकिन यहीं पे बेटा क्या ऐड हुआ उसके बारे में बता, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, ऐड हुई उसके बारे में मैं बात करूंगा। लेकिन कुछ चीजें इस ओल्ड Syllabus से आपके उठा के सीए फाउंडेशन लेवल पे चले गए। जैसे जो अभी मैं जैसे हाईलाइट करूं वो आपके फाउंडेशन लेवल पे यहां से चले गए। कौन से चैप्टर्स चले गए? अकाउंटिंग फ्रॉम इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स भी आपको नहीं पढ़ना रहेगा अभी इंटर लेवल पे, क्योंकि फाउंडेशन में शिफ्ट हो गया है।
उसी तरह बोनस एंड राइट इश्यू भी फाउंडेशन में शिफ्ट हो गया है, रिडेम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स भी फाउंडेशन में शिफ्ट हो गया है और रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर भी फाउंडेशन में शिफ्ट हो गया है। तो जो ये मैंने ग्रीन कलर से भी हाईलाइट करो, ये आपके इंटर के पहले के Syllabus में है। अब ये शिफ्ट कहाँ हो गए, सीए फाउंडेशन लेवल पे हो गए। तो आप बोलेंगे अरे वाह सर, ये जो आपने भी ग्रीन कलर से हाईलाइट करे वो हमको पढ़ना नहीं रहेगा क्योंकि वो फाउंडेशन में चले गए, और आपने जो रेड कलर से क्रॉस करे वो तो हमको पढ़ना नहीं क्योंकि Syllabus से हटा दिया गया। बात तो सही है, लेकिन क्या ऐड हुआ अभी उस पर मैं आऊंगा बेटा। उसी तरह आपका ग्रुप टू में भी अगर मैं कहूँ तो आप लोगों का यहाँ पे जो ग्रुप टू पहले था, अभी की बात थी, अभी यहाँ पर भी कुछ जो, जो आपका डिसोल्यूशन जो था ये बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर था और ये भी अब यहाँ से फाउंडेशन लेवल पे चले गए। सो <clears throat> यहाँ पे जिससे जो ग्रीन कलर से मैंने हाईलाइट करा वो आपको पढ़ना नहीं है, क्यों? क्योंकि फाउंडेशन लेवल पे चला गया, अब आप तो इंटर के स्टूडेंट रहोगे। अब उसके बाद बेटा जो मैंने रेड कलर से करा वो Syllabus से इंस्टीट्यूट ने हटा दी, तो आप बोलेंगे सर Syllabus तो कम हो गया, कम अभी दिख रहा है, अभी कम, अब आया क्या अपन उस पर बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है आप इस चीज को समझना कि अब आप लोगों का जो एग्जामिनेशन में आपका जो असेसमेंट होगा वो एनालिसिस एंड एप्लीकेशन बेस पे 85 टू 95% क्वेश्चंस उस पे। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें कि Syllabus की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो होते हैं वो अब सीए इंटर लेवल पे ला लिए। पहले पूरे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं थे, कुछ ग्रुप वन में हुआ करता था और कुछ ग्रुप टू में सीए इंटरमीडिएट के, आ, पहले जो अकाउंटिंग और एडवांस अकाउंटिंग होता था उसमें आप लोगों का वो होता था। लेकिन अब क्या हुआ बच्चों, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बटे हुए थे, कुछ अकाउंटिंग कुछ एडवांस, मगर अब तो एक पेपर हो गया एडवांस अकाउंटिंग। तो जो आपका पेपर नंबर वन जो है एडवांस अकाउंटिंग, जो कि हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, सीए इंटर का पहला पेपर अकाउंट आपका ये एडवांस अकाउंटिंग, अब हंड्रेड मार्क्स, उसमें इंस्टीट्यूट ने जो चेंज है, सबसे बड़ा चेंज ये बेटा कि आपको सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पहले पूरे नहीं थे, सारे के सारे हंड्रेड परसेंट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अब सीए इंटरमीडिएट लेवल पे आपको ला दिया गया। अगर आप यहां पे देखोगे कंटेंट के बारे में अगर मैं बात करूं तो यहां पे बच्चों ये आपका ये सारे के सारे यहाँ पे ना इस पॉइंट तक ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो आप देख रहे हो, तो ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सीए इंस्टीट्यूट ने आप लोगों के Syllabus में ला दिया है, सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। और इसके इंस्टीट्यूट ने मॉड्यूल भी मटेरियल भी इश्यू उसने कर दिया है और उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। लेकिन ये सबसे इंटरेस्टिंग बात हुई कि पहले ये अकाउंटिंग वो जो चैप्टर्स हटे उसमें कोई ऐसा बहुत डिफिकल्ट नहीं होते थे, ये भी डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थोड़े ट्रिकी होते, ट्रिकी मतलब इंटरेस्टिंग होते। मैंने कि जो उसमें एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस इस पे बहुत आएंगे, इसमें बहुत डीप नॉलेज लगता है। और ये accounting standard, I am very happy to say कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड मेरा स्पेशलाइजेशन एरिया इसलिए भी हो गया, अकाउंट्स तो मेरे स्पेशलाइजेशन है उसमें भी एक इसमें और एक्सपर्टाइज हो गई मेरी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में, क्योंकि इस मैं जब सीए बना तो सीए फाइनल में हमारे वक्त में ही हुआ करता जब मैं सीए बना 2011 में, तो सीए फाइनल में ना अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पढ़ा। इसी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से रिलेटेड इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड होता है, उसमें और डीप होता है बहुत ही, वो मैंने भी एग्जामिनेशन, अ, क्लियर किया उसकी आईएफआरएस उसको कहते हैं, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड से रिलेटेड एक और एग्जामिनेशन इंस्टीट्यूट कंडक्ट करती है मेंबर्स के लिए, इंडियस की, तो वो एग्जामिनेशन भी मैंने क्रैक किया। तो आई एम वेरी हैप्पी कि वो सारी चीजें अब आप लोगों का वो, मतलब उतना एडवांस लेवल तो नहीं है, लेकिन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड रिलेटेड से आपका सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आपके यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे हम लोग देखें तो फिर चैप्टर्स कौन सा, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही सर है। हाँ, अब यहाँ पर अगर हम लोग देखा जाए तो कंपनीज अकाउंट सिर्फ इतना सा, ये जो आपको पोर्शन नेक्स्ट वाला दिख रहा है ना, तो कंपनीज अकाउंट वाला यहाँ पोर्शन देखें तो इसमें, अ, मतलब शेड्यूल 3 की कंपनीज एक्ट है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आपने फाउंडेशन में पढ़े ना, प्रोप्राइटरशिप फर्म का, और आपने पार्टनरशिप फर्म का, यहाँ पर आप लोगों को फाइनल अकाउंट जो है कंपनीज का है। फिर buyback of securities, accounting for reconstruction of companies, amalgamation एक चैप्टर होता है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, वो आपका भी इंटर लेवल पे है, और accounting for branches including foreign branch. तो इतने चैप्टर्स है सारे के सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। सो एग्जामिनेशन में अगर आप देखा जाए तो इसमें इंस्टीट्यूट आपको 25 से 30 परसेंटेज, है ना, 25 से 30% मुझे लगता है इंस्टीट्यूट इससे क्वेश्चन आएंगे, और आप लोगों का अराउंड 70% जो पेपर रहेगा that will be on accounting standard. आप कह सकते हैं यहाँ पे 30% के अराउंड इसमें रहेगा और 65 टू 70% आप लोगों का अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे रहेगा। नो, ये बहुत चैलेंजिंग आपके लिए हो गया। वो इसलिए हमको ये जरूर लग रहा है कि दो पेपर का एक पेपर हो गया अभी एडवांस अकाउंटिंग के नाम से अभी हो गया, लेकिन आप ये देखो कि जो ऐड हुआ है वो बहुत ही जबरदस्त चीज में ऐड होगी, दैट इज अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, और वो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है उसमें पढ़ने के लिए, एक स्टूडेंट के लिए भी चैलेंज होता है और एक टीचर के लिए भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैलेंजिंग होता है। तो मुझे सबसे ज्यादा मजा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही पढ़ाने में आता है और बहुत इंटरेस्टिंग चीज होती है। तो ये बेस हो गया। अब आपका, आप इंटर लेवल पे ऐसा नहीं होगा कि अब आपने कोई चीजों को याद कर लिए और मतलब अब और एप्लीकेशन बेस हो गया, और accounting standard is 65 to 75% मुझे लगता है पेपर इस पे रहेगा और 30% सिर्फ दूसरे चैप्टर्स पे रहेगा, क्योंकि बहुत चैप्टर्स नहीं अदर देन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। आपका ये मेजर अकाउंट, क्योंकि सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आप लोग को यहाँ पे आ गए। और जब मैंने FAQ देखा तो उसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज मैंने CA Intermediate FAQ C institute ने इश्यू करी, उसमें रीड कर, उसमें यहाँ पे लिखा है what is the examination pattern for CA intermediate exam, intermediate examination. तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात थी कि there will be 30% case scenario और case study based MCQ and 70% descriptive question in all, in all 6 papers of intermediate level. What does it mean? कि आपका सारे पेपर, जो 6 पेपर आपके अभी न्यू Syllabus में इंटरमीडिएट में, सारे पेपर्स पे आप लोगों को एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस रहेंगे, क्योंकि उसने बेस्ड ऑन एमसीक्यू उसने कहा। और 30% वो क्या है, मतलब अराउंड 30 मार्क्स का पेपर आपका एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। वो उतना लोग बोलेंगे अरे वाह वेरी इजी टू इसको 30 मार्क्स इन एमसीक्यूज बेसिकली, लेकिन अच्छे से पढ़ो इसे आप। ये कहते हैं कि there will be 30% case scenario और case study based MCQ. What do you mean by case scenario and case study based MCQ? What do you mean? Case आपको केस स्टडीज देंगे अकाउंट्स में भी, केस स्टडीज रहेंगी, वहां पे सिचुएशंस देंगे, सिनारियो देंगे और उसके बेसिस पे वो आप लोगों को क्वेश्चंस एमसीक्यूज पूछेंगे। तो इजी नहीं है। अब आप लोगों को यहाँ पे इंटरप्रिटेशन स्किल भी आता है कि आप किस तरीके से, क्योंकि आपको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बेस बहुत रहेगा अब यहाँ पे, एप्लीकेशन बेस बहुत है, आपको सारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बहुत डीप नॉलेज लगेगा उसका। और ऐसा भी नहीं कि आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिर्फ वहां पे लोग ऐसा, अब तो पॉसिबल ही नहीं है, अब आप इंटर लेवल पे आ गए चीजों को रट लियो सब नहीं होगा। लेकिन जब आप एग्जामिनेशन देने जाएंगे, जब हम क्लास में प्रैक्टिस करेंगे, आप इस तरीके से हमसे क्वेश्चंस करना रहेगा हम लोगों को कि आपको एक सिचुएशन देना दूंगा या केस स्टडीज एग्जामिनेशन में आएगी, उसको रीड करना पड़ेगा और उसके बेसिस पे वो आपको क्वेश्चंस पूछेंगे और एप्लीकेशन रहेगा। ये भी हो सकता है कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के कोई आपको सिनारियो जो सिचुएशन दिए, ये जनरली इंटरनेशनल जो लेवल के एग्जामिनेशन होते हैं या फॉरेन कंट्रीज में जो, जो मैंने, अ, I F R S international accounting standard के बारे में बात की, जब एग्जाम मैंने यूके का इंस्टीट्यूट है जब वो क्लियर किया तो उसमें ऐसा ही होता था कि they give you situation, they give you situation, आपको सिचुएशंस देंगे पैरा, उसके बेसिस पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के क्वेश्चन पूछेंगे। और जब वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के आपसे क्वेश्चन पूछेंगे, ऐसा नहीं होगा कि इस, वो क्वेश्चन में सिर्फ एक ही स्पेसिफिक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के बारे में, there are so many accounting standards. तो हो सकता है आपको उन्होंने सिचुएशन दी बेटा और उस सिचुएशन पे आपको उस पे जब क्वेश्चंस वो पूछ रहे तो एक नहीं एक से ज्यादा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे भी क्वेश्चन उस पर्टिकुलर पैरा से आपको पूछ सकते हैं। तो बहुत एप्लीकेशन बेस हो गया, 85 टू 95% आपका पेपर एप्लीकेशन बेस इंस्टीट्यूट कह रही है। तो वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत डीप नॉलेज लगेगा और पढ़ाने में भी बहुत मजा आएगा मुझे और आपको पढ़ने में भी बहुत मजा आएगा बेटा। सो ये एमसीक्यूज आए जरूर है, 30% वो बोल रहा है, लेकिन यहाँ पे वो इंटरेस्टिंग भी उतना ही होगा क्योंकि डीप नॉलेज लगेगा। और अब आप यहाँ पे नेक्स्ट चीज हो गई, कुछ बच्चों के कल मैसेजेस भी आ रहे थे कि सर क्या नेगेटिव मार्किंग भी रहेंगी। इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है एमसीक्यूज में, ये चीज क्या रखना, no negative marking in MCQs based question in intermediate, uh, examination, foundation में कुछ है लेकिन इंटर लेवल पे ऐसा नहीं आप लोगों का रहेगा, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। सो, आप लोगों का जो ये Syllabus है आप लोगों का, ये अब जो हम लोग का फाउंडेशन का आप लोग का रिजल्ट आएगा उसके बाद न्यू Syllabus के हिसाब से बैच शुरू होंगी। इंस्टीट्यूट ने इसका कल मटेरियल भी इश्यू कर दिया है, Study Material. सो अब मेरे अब इसके ऊपर नोट्स अपडेट करना बड़ा इंपॉर्टेंट चीज होती है। कभी भी कोई टीचर के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंटेंट तो इंपॉर्टेंट होता है, उसके नोट्स भी बहुत अच्छे होना चाहिए। सो अब, अ, इसकी batch in the month of August, अ, शुरू होंगी इसकी, क्योंकि ये, अ, रिजल्ट आप लोगों का मोस्ट प्रोबेबली फाउंडेशन का अगस्त में ही आएगा आप लोगों का। और उसके बाद फिर exa-, इसके उसके इमीडिएटली बाद बैच शुरू होंगे या उसके पहले जब भी जो चीज़ होती बैच का अनाउंसमेंट जो भी हो कि जब भी बैच शुरू है, लेकिन For the next twenty twenty five days I will, मतलब सारा दिन मुझे सिर्फ आपके नोट्स पे वर्क है। नोट्स तो ऑलरेडी प्रिपेयर है पुरानी Syllabus के हिसाब से, लेकिन न्यू Syllabus के जो मॉड्यूल्स हुए, क्योंकि जब मैं कोई भी नोट्स बना, आपको फाउंडेशन लेवल पे हो या इंटर लेवल पे, मैं ऐसी कोई भी चीज़ नहीं छोड़ता कि कोई रह गई हमारे पास से। तो न्यू Study Material जो आपका है उसके सारे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चंस मुझे इसमें लेके आना। इवन तो वैसे क्वेश्चन ऑलरेडी वो प्रीवियस में, लेकिन कुछ चैप्टर्स हट गए, कुछ न्यू एडिशन हुए, तो उसके पूरे के पूरे क्वेश्चंस आपके डिटेल में जितने सोर्सेस है और उसके बाद हमारे एग्जाम इंस्टीट्यूट के मटेरियल के क्वेश्चन सारे उसमें, अ, कवर करना, सारे कंसेप्ट चार्ट्स उसमें ऐड करना। तो पहले प्रीवियस जो Syllabus था उसमें तो सब चीज़ें होती थी, लेकिन जो एडिशन उस पर वर्क करना है। सो, uh, मेरा हमेशा फोकस होता है कि कंटेंट बहुत अच्छा होना, मटेरियल बहुत होना, ऐसा मटेरियल रेडी होना चाहिए उसके बाहर बच्चे को कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। So I will work for the next twenty twenty five days on this material, जिसको बहुत ही, uh, इंटरेस्टिंग बनाना है। And, uh, most probably the batch is going to start next month, that is in the month of August, उसका अनाउंसमेंट आ जाएगा। That will be live batch, वो लाइव बैच ही रहेगी वो, क्योंकि न्यू Syllabus है, लाइव बैच वो रहेगी। तो ये आपके Syllabus के बारे में डिस्कशन है, लोगों को ये डरा नहीं रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये Syllabus लग जरूर रहा है कि दो पेपर का एक पेपर हो गया है, लेकिन ये चैलेंजिंग भी हो गया क्योंकि एप्लीकेशन बेस्ड बहुत हो गया, एमसीक्यूज इसमें ऐड हो गए, केस स्टडी केस सिनारियो देंगे उसके बेसिस पे क्वेश्चंस पूछे कि नंबर ऑफ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हो सकता है एक सिंगल क्वेश्चन में पूछ ले, और अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पे बहुत ज़्यादा वेटेज है क्योंकि सारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड अब आप लोग के आ गए। सो ऑल द बेस्ट आप लोगों के सीए फाउंडेशन का आई होप रिजल्ट पॉजिटिव आए और हम लोग CA इंटरमीडिएट में मिले और बहुत अच्छे से वहाँ पे हम लोग करेंगे, बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में हम लोगों का वहाँ पे। और अब इंटरेस्टिंग भी होगा क्योंकि accounting standard is my, uh, expertise area, उसको बहुत ज़्यादा उस पर मैंने स्टडी किया हूँ, आ, कुछ को से कुछ इसी बेस के ऊपर भी दूसरे एग्जामिनेशन भी क्लियर किया हूँ, and I will love to teach accounting standard. So हम लोग न्यू बैच CA इंटरमीडिएट के मिलेंगे और ये न्यू Syllabus आपका अकाउंटिंग एडवांस अकाउंटिंग का जो इंटर लेवल पे था वो हम लोगों ने डिस्कस किया। जब तक के लिए take care and bye bye.